नमस्कार दोस्तों, नेपाली फिल्म इंडस्ट्री में आने वाली फिल्म बलिदान एक तूफान की तरह आने वाली है, जो कि उसकी हवाओं में सारी फिल्मों की रिकॉर्ड टूट जाएगी। ये आप आज ही लिख कर रख लो, मैं बोल रहा हूं। दोस्तों, मैं इस बात के बोलने के पीछे कई सारे कारण हैं जो आज मैं आप सभी को बताना चाहूंगा। बट दोस्तों, सबसे पहले तो सैल्यूट है भाई इस फिल्म के डायरेक्टर Santosh sen को, जहां पर नेपाली फिल्म इंडस्ट्री में एक होड़ सा मचा हुआ है। एक एक्टर या एक डायरेक्टर साल में तीन फिल्में चार फिल्में कर ले रहे हैं, एक एक्टर तो भाई पांच पांच छह छह फिल्में कर ले रहे हैं। उस दौर में डायरेक्टर Santosh sen पैसा छापने के मशीन ना बनकर नेपाली फिल्म इंडस्ट्री को एक अलग ऊंचाई पर ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, जो उनको हर एक डायरेक्टर से अलग बनाती है। डायरेक्टर Santosh sen पिछली बार जो फिल्म लाए थे प्रेम गीत थ्री, वो भी अपने आप में एक बहुत ही बड़ी सक्सेसफुल और एक अलग बेंचमार्क सेट किया था। हाँ, एक ऑडियंस के तौर पर दूसरे फिल्म इंडस्ट्री से अगर कंपेयर करोगे उस फिल्म को तो हो सकता है बहुत सारे खामियां नजर आए उसमें, बट नेपाली फिल्म के प्रोस्पेक्टिव से अगर उस फिल्म को देखोगे तो वो एक अलग बेंचमार्क सेट किया था। शायद उस तरीके के नेपाली फिल्म में अभी तक कोई फिल्म नहीं बना हुआ था जो प्रेम गीत थ्री में दिखाया गया था। अब दोस्तों यहाँ पर कट्टू हम आते हैं अभी के टाइम पर, जो कि डायरेक्टर Santosh sen फिल्म बनाने जा रहे हैं। सॉरी दोस्तों, कॉल आ गया था। कट्टू हम लोग आते हैं अपने बात पर। डायरेक्टर Santosh sen बलिदान के लिए बहुत ही बड़ी बलिदान दे रहा है। आदमी के जीवन में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट दो चीजें होता है, पैसा, समय, और ये दोनों चीज डायरेक्टर Santosh sen बलिदान के लिए एकदम से खर्च कर रहे हैं। समय की बात करें तो दोस्तों वो पिछले छह महीने से सिर्फ इस फिल्म के लोकेशन फाइनल करने के लिए नेपाल के मधेश प्रदेश में कई सारे जगहों पर घूम रहे हैं और लोकेशन अपने फिल्म के स्क्रिप्ट के मुताबिक सिलेक्शन कर रहे हैं, जो कि उनकी डेडिकेशन लेवल को दिखाती है। अब दोस्तों बात करते हैं कि यह फिल्म कितने बड़ी ग्रैंड होगी। तो दोस्तों इस फिल्म के लिए विराटनगर में 40 फीट का माता दुर्गा का मूर्ति बनाया जाएगा। इतना ही नहीं, हजारों की लोगों की संख्या में भीड़ दिखाई जाएगी फिल्म में। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि 500 लोगों की फाइट सीक्वेंस होने वाला है, जो कि एक भव्य होगा। और शायद नेपाली फिल्म में इतने बड़े लोगों की फाइट सीक्वेंस शूट नहीं हुआ है अभी तक, जो कि फिल्म बलिदान में होगा। तो कहीं ना कहीं Santosh sen, जो डायरेक्टर Santosh sen है, वो नेपाली फिल्म में एक अलग एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं। टाइम तो वो लेते हैं, औरों की तरह नहीं कि साल में चार फिल्म बना दिए, पांच फिल्म बना दिए।
और पैसा छाप लिए चले गए। अगर ऐसा करना होगा तो वो भी कर सकते हैं, बट जब टाइम दे रहे हैं तो कुछ क्वालिटी प्रोवाइड करने की वो कोशिश कर रहे हैं। औरों की तरह एक ही रास्ते पे सब नहीं चलते हैं। Santosh sen वो है जो अपना खुद की रास्ता अलग बना रहे हैं। दोस्तों बस इतना ही नहीं, बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जो सुनकर आपको इंटरेस्ट जगेगा इस फिल्म को लेकर। दोस्तों नेपाल की सबसे बड़ी इंडोर स्टूडियो जो बीएमसी स्टूडियो है उसमें इस फिल्म का शूट किया जाएगा। तकरीबन 40% का जो शूट होगा उसी स्टूडियो में होगा, जो कि ग्रीन स्क्रीन और क्रोमा पे शूट किया जाएगा। जिसका मतलब आप ये समझ सकते हो कि जब क्रोमा पे शूट किया जाएगा, ग्रीन स्क्रीन पे शूट किया जाएगा, तो फिल्म में जब वो आउटपुट आएगी सीन, उसमें कुछ भी हो सकता है। बहुत ही बड़ी लेवल का जो सीजीआई और वीएफएक्स होगा वो आपको देखने को मिलेगा। नेपाली फिल्म में 40% तक वीएफएक्स का सीन होना अपने आप में एक बड़ी रिकॉर्ड बन सकती है। हालांकि नेपाली फिल्म इंडस्ट्री में ये चीज़ें वीएफएक्स बहुत ही कम दिखाया जाता है, क्योंकि वीएफएक्स ज़्यादा दिखाने से फिल्म की बजट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। अब दोस्तों यहाँ पर और भी बात है जो आपको बताना चाहूँगा, वो ये है कि इस फिल्म का शूटिंग के लिए साउथ इंडस्ट्री के जाने माने कैमरामैन को बुलाया गया है फिल्म को शूट करने के लिए। टेक्नीशियन में बहुत सारे टेक्नीशियन को भी बुलाया गया है और साउथ इंडियन का ही जो फाइटर है, फाइट मास्टर कहा जाता है, फाइट कोरियोग्राफर भी कहा जाता है, वो भी साउथ फिल्म से ही आए हैं। मतलब आपको जो फिल्म में फ्लेवर जो मिलेगा, एकदम जो टेस्ट आएगा फिल्म का, साउथ वाला ही आएगा। फिल्म में जितने भी एक्टर होंगे वो तो सारे नेपाल के ही हैं, बट टेक्नीशियन जो है वो सारे आपको साउथ इंडिया के मिलेंगे और नेपाल के भी मिलेंगे, जो कि एक बहुत ही अच्छी ए, कहा जा सकता है Santosh sen का एक पहल है, जो फिल्म का लेवल स्केल अप करने के लिए वो तरह तरह के बहुत ऐसे जगह का टेक्नीशियन लेकर आ रहे हैं। बहुत सारे लोग ये भी कह रहे हैं कि नेपाल में टेक्नीशियन नहीं है क्या, नेपाल में लोगों की कमी है क्या कि कैमरामैन बुला रहे हैं। तो ये चीज़ें आपको डिस्कस नहीं करना चाहिए। आपको ये कह करना है कि साउथ इंडस्ट्री आज आप देख लो ना, जब फिल्म आया है कल की, वो हॉलीवुड को टक्कर देने वाली है। टेक्नीशियन सारे साउथ के ही, तो कहीं ना कहीं जब वो आएंगे साउथ के जो डायरेक्टर है, जो कैमरामैन है, जो टेक्नीशियन वगैरह आकर नेपाल में काम करेगी, तो कहीं ना कहीं आप लोग वो देखोगे और उनसे सीखने को मिलेगा कि हाँ भाई किस तरीके से क्या चीज़ होता है। तो वो सीखने के भी पर्पस एक हो सकता है। तो और आपका जो फिल्म का स्केल रहेगा वो भी एक बड़े स्केल पर जाएगा। तो फिल्म को इंडिया और नेपाल दोनों को नज़र में रखकर शूट किया जा रहा है। तो फिल्म को एक बड़े स्केल पर पहुंचाने के लिए दोनों को तो भाई सहकार्य करके चलना ही पड़ेगा।
आपको क्या लगता है कि जब यह फिल्म आएगी बलिदान तो क्या कुछ कर सकता है? क्या आप एक्साइटेड है इतने सारे बातें जानकर फिल्म बलिदान के लिए? भाई मैं तो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, स्पेशली जब साउथ इंडिया के जितने भी आ, इस फिल्म में काम कर रहे हैं वो लोग टेक्नीशियन हो गए, चाहे वो फिल्म के डायरेक्टर हो गए, सॉरी फाइट डायरेक्टर हो गए, फाइट के कोरियोग्राफर, कैमरामैन हो गए, तो मतलब फ्लेवर जो आने वाला है बहुत ही दमदार आने वाला है। और जो लोग जितने मेहनत कर रहे हैं डायरेक्टर Santosh sen के साथ में, तकरीबन छः महीने से ये लोग लोकेशन को वेरीफाई कर रहे हैं, सेट डिजाइन करवा रहे हैं, तो इससे भी पता चलता है कि फिल्म को लेकर ये लोग कितना ज़्यादा डेडिकेटेड हैं। मैं तो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इस फिल्म को लेकर। आप कितना एक्साइटेड है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी नेपाल से रिलेटेड ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिएगा। मैं मिलूंगा आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक ख्याल रखें अपना और अपने चाहने वालों का। धन्यवाद।